Hi everyone, welcome back to this fresh video. आज के इस वीडियो में बात करेंगे how to pass class twelfth chemistry compartment in one day. तो यहाँ पे सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा, हार्डली वन डे है आपके पास। आज का अगर डेट अगर कंसिडर करोगे 26 फरवरी 2024 है और आपका एग्जाम का जो डेट है वो है 27 फरवरी 2024। तो एग्जैक्टली आप अगर वीडियो भी थोड़ा सा लेट से देख रहे हो तो एक दिन से कम टाइम है आपके पास। कैसे करोगे पास? देखो सिंपल कुछ कुछ स्ट्रेटजी है, टेक्निक है जो अगर अप्लाई करते हो तो पास हो जाओ, क्योंकि कुछ ना कुछ तो पढ़ा होगा। अगर अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है तो पास होना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो जो कुछ भी पढ़ा है उस हिसाब से मैं आपको कुछ स्ट्रेटजी बताता हूँ। सबसे पहले आपका जो तीन पार्ट है, पहला पार्ट क्या है आपका? फिजिकल Chemistry, दूसरा पार्ट है इनऑर्गेनिक Chemistry और तीसरा पार्ट है ऑर्गेनिक Chemistry. तो ये तीनों में एक प्रॉपर बैलेंस मेंटेन करने का कोशिश करना। अगर आपका ऑर्गेनिक बिल्कुल नहीं हो रहा है ना तो लीव इट, क्योंकि ये सबसे डिफिकल्ट पार्ट होता है मोस्टली ऑर्गेनिक सबको समझने में। अगर ये दोनों हो रहा है, जो फिजिकल Chemistry हो रहा है और इनऑर्गेनिक Chemistry हो रहा है, ये दोनों को पूरा स्ट्रॉन्ग कर लो। स्ट्रॉन्ग यानी कि इस तरीके से करना चाहिए, अगर उसमें से कुछ भी क्वेश्चन पूछा जाए वो आप कर पाओ, उतना लेवल का आपको स्ट्रेंथ होना चाहिए। और फिजिकल Chemistry में मेनली फॉर्मूला होता है, तो वो सारे फॉर्मूला को ना बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करो और लिख लो, ताकि अगर आप बीच एग्जाम में कहीं अटक भी जाते हो, कुछ नहीं भी आता, गिवन इन्फॉर्मेशन लिखो और फॉर्मूला लिख के आ जाओ, इतना पता होना चाहिए। ये फिजिकल में जो स्टेप्स होता है ना, कैसे होता है वो आपको मैं बताता हूँ। सबसे पहले आपको आइडेंटिफाई करना रहता है। पहला स्टेप है कि identify, identify the chapter from which the question is asked. मतलब कि कौन से चैप्टर से क्वेश्चन पूछा है वो सबसे पहले आइडेंटिफाई करो। ये आइडेंटिफाई कर लेने के बाद ये किसके अंडर आएगा, हेडिंग में डाल देता हूं tricks to solve a question. एक क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए क्या ट्रिक है ये। सबसे पहले आइडेंटिफाई करो कौन से चैप्टर से वो क्वेश्चन पूछा गया है। ये एक बार आइडेंटिफाई कर लेते हो ना, नेक्स्ट स्टेप आपका होना चाहिए identify the topics and sub topics. एक बार चैप्टर पता कर लिया, चैप्टर के बाद पता करो कि कौन से टॉपिक से कौन सा सब टॉपिक से पूछा है। एक बार वो पता चल गया, उसके बाद आपको क्या करना है, list down all the formula related to that topic. ये माइंड में ही सोचना है, लिस्ट डाउन मैंने बोला है, आपको लिखना नहीं है, माइंड में ही सोचना है कि इस टॉपिक से रिलेटेड या इस सब टॉपिक से रिलेटेड क्या-क्या फॉर्मूला है। वो सारे फॉर्मूलाज को आप नोट करो और या फिर पता करो और फिर सोचो कि इस क्वेश्चन में कौन सा फॉर्मूला होगा। उसके बाद अगर कुछ भी नहीं आता है ना, just write down the formula, just write down the formula and the given values. ये बस आइडेंटिफाई करके छोड़ दो। ये है टेक्निक। अगर एग्जाम हॉल में भी ये टेक्निक अप्लाई करते हो, this will help you to pass the exam. इसके अलावा और मैं बोलना चाहूँगा कि, अ, नेम रिएक्शंस वगैरह अगर ऑर्गेनिक करते हो तो नेम रिएक्शंस वगैरह कर लेना। उसके अलावा और एक क्विक अपडेट बताता हूँ कि मटेरियल्स की अगर कमी हो रही, एक दिन में कुछ भी करना चाहते हो, यू हैव वन ऑफर एक सौ बारह रुपीस में। ये मेरा खुद का मटेरियल्स ग्रुप है, ओके। एक सौ बारह रुपीस में आपको मिलेगा मटेरियल्स ग्रुप एक्सेस, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूँ, link in the description and pinned comment, जहां पे आपको तरह-तरह के रिसोर्सेस मिलेंगे। अगर मैं आपको क्विकली ओपन करके भी दिखा दूं ना, थोड़ा बहुत Chemistry मटेरियल पे जाता हूँ, यहाँ पे एक चैप्टर ओपन करता हूँ, ठीक है, मान लो इलेवेंथ का, सॉरी ट्वेल्थ का फाइनल, तो ये टॉपिक को मैं यहाँ पे स्क्रीन शेयर, यहाँ पे क्या है, I am sharing all the chapter details, ठीक है, पूरे सारे चैप्टर के, अ, नोट्स है यहाँ पे। ये बस एक ही नहीं है, इसके अलावा और भी काफी कुछ है जिसका आपको एक्सेस मिल जाएगा उस मटेरियल्स ग्रुप में, ठीक है। क्वेश्चंस है, अगर मैं जूम करके भी दिखाऊं, ये आप देख सकते हो। केमिकल काइनेटिक्स है, केमिकल काइनेटिक्स समझाने के लिए इसका माइंड मैप है, ओके। ये सब चीज का अगर आपको एक्सेस चाहिए, सिंपल आपको वो लिंक पे जाना है, क्लिक करना है, एक सौ बारह रुपये उधर पे कर देना है और पूरा ग्रुप का आपको एक्सेस मिल जाएगा। और ये आराम से एग्जाम में मदद करेगा। मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस भी हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी मिल जाएंगे, सब कुछ इसमें मिल जाएगा। अगर करना है तो be a part of this materials group very soon, okay. So that's all for this video. अच्छे से प्रैक्टिस करो, जो भी टेक्निक्स मैंने बताया उसको अप्लाई करो और Chemistry एग्जाम को पास कर लो। Thank you so much. Video को अच्छा लगा तो जल्दी से वीडियो लाइक कर दो। चैनल पे पहली बार आया हो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मिल रहे होंगे अगले वीडियो में, तब तक keep learning, keep exploring and keep smiling. Thank you so much.